Hello everyone, welcome to let's revise. आज की वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे जो कि आपका constitutional provisions for reducing diversity है। जब मैं फ़िलासफ़ी का आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बता रही थी तो उसमें मैंने ये क्वेश्चन में मेंशन किया था। कुछ लोगों को इसमें डाउट है तो उनके क्वेश्चंस ही हैं कि मैं उनको ये आंसर क्लियर करके दे दूँ, इस वजह से मैं इस वीडियो को बना रही हूँ। तो इस वीडियो को अगर आप भी समझोगे तो आपके अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाता है तो आपके लिए भी ये हेल्पफुल होगा। मैं अपनी साइड से आप लोगों के एग्ज़ाम से रिलेटेड आपको b.ed में फ़र्स्ट से लेके फोर्थ सेमेस्टर तक पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर सकूँ। इवन मैं सारे सारे आंसर्स भी करने की कोशिश करती हूँ, बट अचानक से सारी चीज़ों को अपलोड कर देना पॉसिबल नहीं है सिर्फ एक पर्सन के लिए, तो वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग है। बट जो भी आप पूछते हो, जो भी आप बताते हो ना, मैं उसका आपको आंसर देती हूँ। अभी भी मेरी डेंटल सर्जरी के कारण मैं प्रॉपरली स्पीक नहीं कर पा रही हूँ, नहीं बोल पा रही हूँ, बट फिर भी आप लोगों के एग्ज़ाम्स इतने करीब है ना कि अगर मैं एक भी दिन मिस कर दूँगी तो शायद आप लोगों की हेल्प नहीं कर पाऊँगी। तो इस वजह से मैं अपनी प्रॉब्लम्स को पीछे करके आप लोगों की हेल्प पहले कर रही हूँ। सो I hope कि आप लोग मेरी चीज़ों को समझें और मुझे भी अंडरस्टैंड करें एंड मेरे चैनल को सपोर्ट करें। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो का कहना है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें ऐसे क्या प्रोविजंस किए गए हैं जो कि diversity को रिड्यूस कर सके। सबसे पहले हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि diversity क्या होती है। देखिए, हम इंडिया में रहते हैं और इंडिया इंडिया में क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरह के लोग हैं, मतलब विभिन्न टाइप्स के लोग यहाँ पे दिखते हैं। अ, हर तरीके से यहाँ पे भिन्नता है। लैंग्वेज को देख लीजिए तो कल्चर को देख लीजिए, रिलीजन, हर तरफ से, मतलब हमारे यहाँ धर्म भी अलग-अलग हैं, कल्चर भी अलग-अलग हैं, सब भाषाएँ भी अलग-अलग बोलते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट लोग हैं, तो इसे ही हम diversity बोलते हैं। अब जो ये हमारे यहाँ पे जो यूनिकनेस है, जो इंडिविजुअल पर्सन डिफरेंट है एक दूसरे से, इसी पे क्या होता है बाद में इसी पे डिस्क्रिमिनेशंस स्टार्ट हो जाते हैं, मतलब भेदभाव स्टार्ट हो जाते हैं। तो उन्हीं भेदभाव को ख़त्म करने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें क्या-क्या प्रोविजंस किए गए हैं, तो हमें बस इसके बारे में बताना है। कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स हैं जिसमें आ, ऐसी चीज़ें मेंशन की गई हैं जो कहीं ना कहीं हमें एक करने की कोशिश करती हैं और आ, जो ये विचार है लोगों के दिमाग से उनको हटाने का भी पूरा प्रयास करती हैं। अब वो कितना सक्सेसफुल होता है ये तो ह्यूमन के खुद के थॉट्स पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो आप इसको खुद ही जब आप diversity समझ गए हो क्या होता है एंड अब diversity क्लियर हो गई तो आप इस पर अच्छा खासा मैटर लिख सकते हैं। अगर ये लॉन्ग में आता है तो आप अच्छा खासा मैटर लिख सकते हो।
ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में इसके कुछ आर्टिकल्स हैं, पहले तो आप diversity को समझा दीजिए, फिर आप diversity में क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो बता दीजिए। जैसे आपने लिंग्विस्टिक बता दिया, कल्चर बता दिया, तो इनको भी थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए। ठीक है, आपका ये डेढ़ दो पन्ने का इतना ही बन जाएगा काम। उसके बाद में आपको क्या करना है, कुछ आर्टिकल्स बताने हैं जो कि आपके इन पे फोकस करते हैं। ये आपके कुछ आर्टिकल्स हैं जिनको आप लर्न कर सकते हैं और इनको ही आप लिख दे लिख देंगे। अगर आप जितना मैं बता रही हूँ, जैसे आपने दो पेजेस का वो लिखा, diversity समझाई और एक एक जो भी आपका है उसको पॉइंट को समझाया, तो आप अच्छा खासा सात आठ पन्ने आराम से इस पर लिख के आ सकते हो, सिर्फ इन आर्टिकल्स को ही एक्सप्लेन करके। तो कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपके हैं, आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 18 में इक्वालिटी की बात की गई है। ठीक है, एंड अगर इक्वालिटी है तो जाहिर सी बात है फिर वो रिडक्शन होगा ही होगा। ठीक है, तो अगर आपको बाकी नहीं तो सिर्फ आप ये 18 ही मेंशन कर सकते हो। यहाँ पे मैंने ये चार्ट लगा रखा है, आप इसमें देख सकते हैं। इनको अभी हम एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। तो आपका 14 है, 15 है, 16 आर्टिकल है, then आपका 30 एंड 51 भी है। तो इनको हम एक एक करके इन आर्टिकल्स पे बात कर लेते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी क्योंकि आपको बस समझना है और आपको कंटेंट इसमें से मिल जाएगा और आप इजीली अपना आंसर लिख सकते हैं। तो सबसे पहले जो आपका आर्टिकल 14 है वो इक्वालिटी बिफोर लॉ है। इक्वालिटी बिफोर लॉ में हम अगर सिंपल बोलें तो the equal protection of the law within the territory of India, मतलब कि जो uh, लोग हैं ना उनके लिए इक्वल कानून होना चाहिए, इक्वल लॉ होना चाहिए। ठीक है ना, ये नहीं कि अगर कोई किसी और धर्म का है तो उसके लिए हम उसमें मतलब भेदभाव कर रहे हैं, हम उसके लिए दूसरा कानून बना रहे हैं, या कोई दूसरा भाषाएँ बोल रहा है तो हम उसके लिए दूसरा कानून बना रहे हैं। जो भी है, बस कुछ नहीं है, अगर लॉ लिखा है तो आपको बस सिंपली समझ जाना है कि यहाँ पे लॉ की बात कर रहे हैं तो जो कानून है वो सभी के लिए एक होना चाहिए, किसी भी बेसिस पे उसमें भेदभाव नहीं होना चाहिए, चाहे फिर वो लैंग्वेज हो, चाहे फिर वो इंसान का आ, कास्ट हो, रिलीजन हो, किसी भी बेसिस पे वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें आर्टिकल 15 की, तो 15 में आपका क्या है, prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। ठीक है, किसी भी टाइप का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए आपका रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स या जगह जहाँ पे लोग बॉर्न हुए हैं उसके अकॉर्डिंग भी अब लोग क्या करते हैं, डिस्क्रिमिनेट कर देते हैं कि आप वहाँ पे पैदा हुए हैं तो ऐसे नहीं होंगे या ये नहीं आता होगा, तो ये सब जो डिस्क्रिमिनेशंस है ना वो होने नहीं चाहिए। तो इसमें भी आपके क्या किया गया है कि आर्ट, आर्टिकल 15 को भी ना दो तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। जैसे आपका आर्टिकल 15 1 एंड 2 है, ठीक है, आर्टिकल 15 3 है, आर्टिकल 15 4 है। ठीक है, तो ये कुछ आर्टिकल्स हैं जिसमें से फर्स्ट जो आपका है ना, इसमें आपका सिंपल यही है कि किसी भी टाइप का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए रिलीजन, रेस, लिंग्विस्टिक एंड आपको कास्ट को लेकर के। अगर हम आर्टिकल 14 की बात करें तो आर्टिकल 14 में कहा गया है कि जो वुमेन है और जो चिल्ड्रन है ना, उनके लिए स्पेशल प्रोविज़न होना चाहिए। और अगर हम फोर की बात करें तो यहाँ पे स्पेशल प्रोविज़न फॉर जो एजुकेशनली बैकवर्ड लो, लोग हैं या सोशली बैकवर्ड लोग हैं like S C N S T हमारे हैं, तो उनके लिए भी क्या कुछ प्रोविजंस होने चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं आर्टिकल 16 की। तो equality of opportunity in matter of public employment, मतलब कि जो सिटीजन्स हैं ना इंडिया के, उनके लिए अगर कोई अपॉर्चुनिटी है, जॉब की अपॉर्चुनिटी है या कोई भी एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड अपॉर्चुनिटी है, तो वो इक्वल सभी के लिए होनी चाहिए, उसमें भी किसी टाइप का भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो आर्टिकल 16 बात करता है कि जो एम्प्लॉयमेंट है ना, वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी है वो सबके लिए इक्वल होगी। नेक्स्ट हमारा है article 30, rights of minorities to establish and administer educational institution. Article 30 आपका पार्ट थर्ड में आता है और इसमें ये कहा गया है कि जो हमारे माइनॉरिटीज़ हैं उनको खुद से अपना अपनी चॉइस का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को इस्टेब्लिश और एडमिनिस्ट्रेट करने की अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, या ये उनका राइट है कि वो भी अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ओपन कर सकें और उसको एडमिनिस्ट्रेट कर सकें, और जो गवर्नमेंट है वो उसमें उनकी हेल्प करेगी। नेक्स्ट है आपका फंडामेंटल ड्यूटीज़। ये आपका आर्टिकल 51 ए में आता है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ सभी को पता है, अगर आप लोगों को नहीं पता होंगे तो आप लोग मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके लिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ की अलग से वीडियो बना दूंगी। किसी भी क्वेश्चन को पूछने के लिए कोई भी शर्म करने की ज़रूरत नहीं कि मुझे इस लेवल पे ये नहीं आता है कि मुझे उस लेवल पे वो नहीं आता है। ठीक है, लर्निंग की कोई एज नहीं होती है और हर आदमी को सारी चीज़ आए ये भी पॉसिबल नहीं होती है। तो आपका छोटा सा भी कोई क्वेश्चन है ना तो आप वो भी मुझसे पूछ लेना, मैं उसका रिस्पॉन्स भी करूँगी। ओके, तो अगर मैं फंडामेंटल कुछ ड्यूटीज़ की बात करूँ तो जैसे जो हमारा नेशनल फ्लैग है, नेशनल एंथम है, हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हमारी जो पब्लिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो भी, उसकी हमें रक्षा करनी चाहिए, मतलब उसको डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहिए। इसके अलावा जो भी हमारी प्राकृतिक चीज़ें हैं, जैसे हमारे झील हैं, झरने हैं, नदियां हैं, पेड़ पौधे हैं, एनिमल्स हैं, उनको भी हमें सेव करना चाहिए और उसमें गवर्नमेंट की पूरी हेल्प करनी चाहिए। तो इस टाइप की कुछ हमारी और भी ड्यूटीज़ हैं जो कि यहाँ पे फंडामेंटल ड्यूटीज़ के अंदर आती हैं। तो ये कुछ आर्टिकल्स हैं जिनको आप अच्छे से एक्सप्लेन करके अपने इस टॉपिक को पूरा समझा सकते हैं और ये आराम से छः सात आठ पन्नों में आप इसको क्लियरली बता पाओगे और आपका आंसर भी कंप्लीट हो जाएगा और आपको मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे।
इसके अलावा अगर किसी भी आर्टिकल में कोई डाउट है या आपके पास उसका स्टडी मैटर नहीं है, आपको नोट्स भी नहीं मिल पा रहे हैं, तो आप कमेंट करिएगा। मेरे से जितना पॉसिबल होगा मैं जल्दी से जल्दी आपको नोट्स भी प्रोवाइड करा दूंगी। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं डेली आप लोगों के लिए वीडियोस लाऊं, जिससे कि जो आपका एग्ज़ाम है ना उससे पहले ही मैं आपकी सारी चीज़ों को कवर करा सकूँ, आपके डाउट्स को क्लियर कर सकूँ। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।